Hlw friends, आज हम बात करेंगे हिंदी पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट topic छंद के बारे में। Doha chhand, sortha chhand, Rola chhand तथा chaupai chhand. ठीक है, छंद की परिभाषा, छंद के उदाहरण और छंद पे स्पष्टीकरण कैसे लिखना है आपको और इन पे मात्राएं लगाना भी आपको पूरा सिखा देंगे इस video पे। ठीक है, तो यार प्लीज़ video को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि छंद आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो video को आखिरी तक देखते रहना, बहुत मस्त तरीके से आपको मात्राएं लिखाना भी सिखाएंगे। ठीक है, तो चलो देखते हैं Doha chhand, sortha chhand, Rola chhand और chaupai chhand के बारे में। तो पहला हमारा छंद है Doha chhand. Doha chhand में देखो क्या होता है, कहा गया दोहा अर्ध सम मात्रिक छंद है। दोहा में क्या होता है, यह अर्ध सम मात्रिक छंद है। इसमें चार चरण होते हैं। इसके पहले और तीसरे चरणों में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे तथा चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ठीक है, सिंपल आपसे कहा गया दोहा जो है अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। देख लो यहाँ पे हमने हनुमान चालीसा का जो दोहा है वही लिखा है, श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी बरनउ रघुबर बिमल जसु जो दायक फल चार। ठीक है, तो यही हमने लिख दिया है। अब इसी पे आपको ग्यारह मात्राएं, देखो पहले और तीसरे चरण, ये पहला चरण, तेरह चरण, तीसरा चरण, इसमें तेरह तेरह मात्राएं दिखानी है और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं दिखानी है, तो आपका यह Doha chhand, Doha chhand सिद्ध हो जाएगा। तो वही दिक्कत आती है कि इसमें मात्राएं कैसे दिखाई जाए। तो देखो आपको मात्राएं लगाना भी सिखाते हैं। तो देखो मात्राएं कैसे लगेंगी, आपको सिंपल ये समझना है। अगर मान लो छोटा आ की मात्रा है तो आपको इस टाइप से वन का प्रयोग करना है, वन कह सकते हो या इसे कहा जाता है लघु। ठीक है, और अगर मान लो बड़ा आ गया तो इसके लिए इस टाइप से टू इसे मान सकते हो या आप इसको कह सकते हो दीर्घ। ठीक है, इस टाइप से प्रयोग होता है। मतलब छोटी मात्रा है तो उसके लिए एक का प्रयोग, बड़ी मात्रा है तो उसके लिए दो का प्रयोग। ठीक है, मान लो जैसे छोटा आ है तो एक का प्रयोग, बड़ा है तो दो का। इसी प्रकार से छोटी ई है तो एक का प्रयोग, बड़ी ई है तो दो का, छोटा ऊ है तो एक का प्रयोग, बड़ा ऊ है तो दो का। ठीक है, इस टाइप से आपका होता है। और छोटा ओ है मान लो इस टाइप से ओ, तो इसके लिए एक का प्रयोग कर सकते हो, औ है तो आपका दो का। ठीक है, इस टाइप से आप कर सकते हो। तो सिंपल है, आप देखो आपको करके बताते हैं यहाँ पे। तो ओ पे यहाँ पे दो ही मात्रा लगेंगे, क्योंकि ओ आ है ना, फिर उस पे ओ की मात्रा लगी तो इस पे भी दो की मात्रा, इस पे भी दो की मात्रा। तो देखो आपको लगा के दिखाते हैं जैसे समझ में आए। आपका है दोहा श्री गुरु चरण सरोज रज। तो देखो इसमें बड़ी ई की मात्रा है तो यहाँ पे आपको इस टाइप से दीर्घ जिसे कहते हैं या दो लगा सकते हो। फिर गुरु, ठीक है, गुरु है तो इस पे छोटा ऊ की मात्रा तो एक, इसी पे भी छोटा ऊ की मात्रा तो यहाँ पे भी एक लग जाएगा। ठीक है, जिसमें बड़ा ऊ हो तो उसमें दो लगा सकते हो। यहाँ पे कोई मात्रा नहीं तो एक लगा दो, यहाँ पे भी कोई मात्रा नहीं एक लगाओ, यहाँ कोई मात्रा नहीं एक लगाओ, फिर यहाँ सा में कोई मात्रा नहीं एक लगा दो, ओ, ठीक है, ओ है तो दो की मात्रा लगेगी। फिर आपका जा है कोई मात्रा नहीं एक लगा दो, फिर यहाँ पे भी एक, यहाँ पे भी एक, गिनो कितनी मात्रा हो गई, दो तीन चार पाँच छः सात आठ दो दस ग्यारह दो तेरह, तेरह मात्रा है। ठीक है, ये दो है और सब एक, ठीक है। आप देखो निजमन मुकुर सुधारी, तो इसमें देखो छोटी ई है तो एक मात्रा, जा है तो एक मात्रा, इसमें कोई मात्रा नहीं है तो एक एक लगा दो, छोटा ऊ है तो कोई मात्रा नहीं, वही एक एक लग जाएगी। फिर यहाँ छोटा ऊ तो एक, यहाँ पे बड़ा आ है तो यहाँ पे देखो धा है ना बड़ा तो दो लग जाएगी, यहाँ पे एक, गिनो कितनी मात्रा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ दो दस एक ग्यारह, ग्यारह मात्राएं हो गई। इसमें गिनो बरनऊ पे एक दो तीन, बड़ा ऊ है दो, एक एक एक, ठीक है। फिर यहाँ पे छोटी एक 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 एक, गिनो तीन दो पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, किस तो कितनी मात्राएं हो गई चौदह, एक दो तीन पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह मात्राएं हो गई। तो आपको दिखानी तो तेरह ही है, तो आप सिंपल यहाँ पे इस टाइप से भी लिख सकते हो। देखो यहाँ पे ज़्यादा और ये बड़ा हुआ है तो अगर यहाँ पे एक भी कर सकते हो, ठीक है। तो इस टाइप से दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह मात्राएं हो गई। इस पे देखो दो दो चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पे दो दस एक ग्यारह, ग्यारह मात्राएं, ठीक है। आपको देखो सिंपल इस टाइप से क्या करो, अगर आप एग्जाम में मात्राएं भी लगाने में दिक्कत हो रही है तो आपको यहाँ पे तेरह दिखा देना, यहाँ ग्यारह, यहाँ तेरह, यहाँ ग्यारह, किसी भी टाइप से आप दिखाओ, यहाँ पे आंसर उसी टाइप से आना चाहिए, ठीक है। तो ये है कि दोहा अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं, इसके पहले और तीसरे, देखो पहला चरण और तीसरा चरण, इसमें तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो ये है doha chhand. अगर आपको स्पष्टीकरण लिखना है तो स्पष्टीकरण में क्या लिखोगे, इसमें प्रथम व तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं, देखो ये प्रथम चरण है, प्रथम चरण में तेरह मात्रा और तृतीय चरण में तेरह मात्रा। इसी प्रकार से द्वितीय और चतुर्थ चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा है, अतः यह doha chhand है। तो इस टाइप से आपको स्पष्टीकरण भी दे देना है। तो देखो doha chhand में क्या होता है, दोहा अर्धसममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं, चार चरण है, इसके पहले तीसरे में तेरह तेरह, दूसरे चौथे में ग्यारह ग्यारह। तो ये स्पष्टीकरण हो गया। आप देखते हैं sortha chhand, ठीक है। तो sortha chhand में क्या लिखा, सोरठा अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। इसके पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं तथा दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती है। यह दोहे का उल्टा होता है। देखो सो दोहे में क्या था, पहले और तीसरे में तेरह मात्राएं थी, दूसरे और चौथे में ग्यारह थी, लेकिन यहाँ पे क्या होगा आपका सोरठा पे, सोरठा जो है ये भी अर्धसममात्रिक छंद है, लेकिन इसमें चार चरण इसमें भी होते हैं, लेकिन पहले और तीसरे में इसमें ग्यारह होती हैं और चौथे और दूसरे में तेरह होती हैं। तो ये दोहे का क्या है, उल्टा है। एग्जाम्पल है नीलोत्पल तन श्याम काम कोटि शोभा अधिक सुनिय तास गुणग्राम जा सुनामय खगबधिक। तो ये भी आपका किष्किंधा कांड का है, ठीक है, रामायण पे किष्किंधा कांड का सोरठा हमने लिया है। नीलोत्पल तन श्याम काम कोटि शोभा अधिक सुनिय तास गुणग्राम जा सुनामक खगबधिक, ठीक है, आसान था इसलिए इसको ले लिया। तो इस पे भी आपको मात्राएं दिखानी, पहले तीसरे पे ग्यारह ग्यारह तो दिखाते हैं। देखो दो दो चार पाँच छः सात आठ दस एक ग्यारह, ग्यारह मात्राएं ये हो गई। यहाँ पे देखो दो एक तीन दो पाँच एक छः आठ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह मात्राएं हो गई। बस ये याद रखो, जैसे छोटा है तो वहाँ पे एक लगाओ, बड़ा है तो दो। तो यहाँ पे देखो छोटा हुआ एक एक एक, यहाँ पे बड़ा दो लगा दो, एक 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 दो एक, गिनो कितनी मात्राएं, तीन दो पाँच एक छः आठ दस एक ग्यारह मात्राएं हो गई। यहाँ गिनो दो एक तीन दो पाँच एक छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह मात्राएं हो गई। सिंपल आपने लगा दिया तेरह मात्राएं, ठीक है। तो इस टाइप से आप लगा सकते हो। तो इसमें क्या हुआ, सोरठा अर्धसममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और इसके पहले तीसरे में ग्यारह मात्रा। देखो पहला चरण ये, तीसरा चरण ये, ग्यारह मात्रा है, दूसरे और चौथे में तेरह मात्रा है, दूसरा और चौथे में तेरह मात्रा है, ठीक है। तो ये हो गया sortha chand, ठीक है, एकदम आसानी से। स्पष्टीकरण में क्या लिखोगे, स्पष्टीकरण में आपको लिखना है इसमें पहले चरण और तीसरे चरण में ग्यारह मात्राएं तथा दूसरे और चौथे में तेरह मात्राएं, अतः यह sortha chand है, ठीक है। देखो हमने लिखा भी है, ठीक है, कि इसमें पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं तथा दूसरे और चौथे में तेरह तेरह है, अतः यह sortha chand है, सिंपल एकदम, ठीक है। अब अगला देखो, अगला है आपका Rola chand. तो इसमें क्या होता है, यह एक सममात्रिक छंद है। देखो दोहा और सोरठा अर्ध सममात्रिक है, लेकिन रोहा रोला जो है सममात्रिक है, ठीक है। इसमें क्या होता है, देखो यह एक सममात्रिक छंद है, ठीक है। इसमें चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं और ग्यारह व तेरह में यति होती है, यह Rola chand कहलाता है। देखो कैसे, यति का मतलब होता है विश्राम। जैसे यहाँ पे कॉमा लगे ना तो ये यति कहलाता है, जैसे कॉमा लगे तो विश्राम। जैसे उठो उठो हे वीर, विश्राम हुआ। फिर आज तुम निद्रा त्यागो, फिर करो महासंग्राम, विश्राम या यति, फिर नहीं कायर हो भागो, तुम्हें वरेगी विजय, अरे यह निश्चय जानो, ठीक है। फिर आगे आपका भारत के दिन लौट आएंगे मेरी मानो, तो ये आपका है क्या, Rola chand. तो इस पे भी मात्राएं लगाते हैं, चौबीस चौबीस मात्राएं आपको दिखानी, तो चलो दिखाते हैं यहाँ पे। तो सिंपल हम लगा देते हैं मात्राएं। तो यहाँ पे देखो ऊ है छोटा ऊ तो एक मात्रा, यहाँ पे दो, ठीक है, यहाँ पे एक दो, यहाँ पे कितनी लगेगी, ठीक है, यहाँ पे ए है आपका, ठीक है, ए की जगह दो लग जाएगा। यहाँ पे भी देखो इस टाइप से दो, यहाँ पे एक, यहाँ पे दो, यहाँ पे एक, और यहाँ पे आप एक लगा सकते हो, एक, यहाँ पे एक, एक और निद्रा। यहाँ पे आप एक चीज़ देखो गड़बड़ हो गया, निद्रा त्यागो, यहाँ पे आपको को लिख लेना, निद्रा को त्यागो, ठीक है, निद्रा को त्यागो। तो यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा दो, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, बीच में को लगा लेना, ठीक है। तो मात्रा गिनो एक दो तीन चार दो छः आठ दस ग्यारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह बीस बाईस दो चौबीस, ठीक है। बस बीच में आपको यहाँ पे को लगा लेना, निद्रा को त्यागो, ठीक है, निद्रा त्यागो, यहाँ पे को लगा लेना। उठो उठो हे वीर, आज तुम निद्रा को त्यागो, ठीक है। फिर करो महासंग्राम, नहीं कायर हो भागो, ठीक है। को है ना, यहाँ पे भी हो आ रहा है, तो इसलिए यहाँ पे को लगा लेना।
ठीक है, देखो हमने यहाँ पे भी आपकी मात्राएं लगा दी हैं चौबीस चौबीस। देखो इसमें एक दो, यहाँ पे इसी टाइप से चौबीस चौबीस मात्राएं आपकी पूरी हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे भी स्पष्टीकरण में लिख सकते हो, इसमें प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं हैं और ग्यारह व तेरह में यति हो रही है। देखो इतने में गिनोगे एक दो तीन चार दो छः आठ दो दस एक ग्यारह, इतने में ग्यारह मात्राएं हैं। यहाँ पे गिनोगे तो तेरह मात्राएं आएंगी। ठीक है, तो ग्यारह और तेरह में यति का मतलब इस टाइप से कॉमा या विराम है। ठीक है, तो इसमें प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं हैं और ग्यारह व तेरह में यति हो रही, अतः यह Rola Chhand है। ठीक है, स्पष्टीकरण तो अपने से बना लेना है। यहाँ पे देखो इतने में ग्यारह मात्रा, यहाँ पे कहीं पे इतने में गिनोगे तो ग्यारह ग्यारह मात्रा मिलेंगे और इधर वाले में तेरह तेरह मिलेंगे। ठीक है, तब आके जाके चौबीस होंगे। तो ये है Rola Chhand. ठीक है, एकदम सिंपल Rola Chhand हो गया। इसका उदाहरण भी आप मस्त से लिख सकते हो। आप देखो अगला छंद देखते हैं, chaupai chhand. अब है chaupai chhand. तो chaupai chhand में क्या होता है, यह सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। ठीक है, मतलब इसमें भी चार चरण होंगे लेकिन इसमें मात्राएं कितनी होंगी, सोलह सोलह। तो हमने हनुमान चालीसा का ये ले लिया, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बल धामा, अंजन पुत्र पवन सुत नामा। तो इसमें देखो सोलह मात्राएं लगाते हैं, एक दो तीन चार छः सात नौ एक दस ग्यारह बारह चौदह पंद्रह एक सोलह। ठीक है, सिंपल बस ये याद रखा को छोटी मात्रा है, जैसे छोटा तो उस पर एक लगाओ और बड़ी तो दो लगाओ, एक एक, यहाँ पे एक दो एक एक, ठीक है, यहाँ पे भी एक लगा लेते हैं अभी, दो एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे दो एक एक, गिनो कितने, दो दो चार एक पाँच छः दो आठ नौ दस ग्यारह तेरह और एक चौदह पंद्रह एक सोलह। ठीक है, इसी टाइप से सोलह सोलह लगा देते हैं यहाँ पे भी देखो। ठीक है, तो देखो हमने यहाँ पे भी सोलह सोलह मात्राएं आपकी आसानी से लगा दी हैं, देख सकते हो आप। ठीक है, आप इसमें बस ये याद रखो छोटा है तो एक मात्रा, छोटी ई है तो एक मात्रा और ऐसे दो। तो यहाँ पे आपकी सोलह सोलह मात्राएं हो गई। स्पष्टीकरण में क्या लिखेंगे, इसमें प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं हैं, अतः ये chaupai chhand है, सिंपल। ठीक है, तो chaupai chhand भी हो गया। तो इस टाइप से होता है chaupai chhand. आप एकदम मस्त मस्त एग्जाम्पल दिए जिससे आपको आसानी रहे। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर वाला रोला पे आप ये लिख सकते हो, उठो उठो हे वीर आज तुम निद्रा त्यागो, करो महासंग्राम नहीं कायर हो भागो, तुम्हें वरेगी विजय या निश्चय जानो, भारत के दिन लौट आएंगे मेरी मानो। और ये आपका sortha chhand था और हो गया doha chhand. ठीक है, एकदम मस्त से आप सब देख सकते हो। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। Okay, thanks for watching this video.